Good evening everyone, welcome to civil services study practice set number 777 पर आ जाइए। UPPCS करें, प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। 24 अक्टूबर को एग्जाम है यूपीएससी सिविल सेवा का और 10 अक्टूबर को है, हाँ, 24 अक्टूबर का एग्जाम है UPPCS का, ठीक है, यानी यूपीपीएससी का, और 10 अक्टूबर को एग्जाम है यूपीएससी सिविल सेवा का। प्रैक्टिस करते रहिए हर दिन। तो क्वेश्चन नंबर 1 की शुरुआत करेंगे हम निपा वायरस से। बताइए, सितंबर 2021 में केरल के किस जिले में निपा वायरस का पहला मामला सामने आया है? पलक्कड़ में, मालपुरम में, कोझिकोड या कोची? देखिए, सितंबर 2021 में केरल के कोझिकोड में निपा वायरस का पहला मामला जो है सामने आया अभी हाल ही में। तो सितंबर 2021 में केरल के कोझिकोड में निपा वायरस का पहला मामला सामने आया है और इसके फलस्वरूप कोझिकोड जिले के एक 12 वर्षीय लड़के में निपा वायरस का एक संदिग्ध मामला सामने आया था, ठीक है, जिसकी मौत हो गई है। तो केरल का कोझिकोड डिस्ट्रिक्ट है, याद कर, याद रखिएगा। देखिए, निपा वायरस जो होता है वो एक जूनोटिक डिसीज़ है, जूनोटिक बीमारी है निपा, जो जानवरों से इंसानों में फैलती है और यह वायरस संक्रमित सुअरों या फल खाने वाले चमगादड़ों द्वारा, ठीक है, उनकी लार से, उनके मूत्र से, उनके मल के माध्यम से फैलता है, ठीक है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की माने तो बांग्लादेश और भारत में यह वायरस आमतौर पर फलों या फलों के उत्पादों का सेवन करने से फैलता है और ये ऐसे फल होते हैं जो चमगादड़ों के मूत्र या लार से प्रदूषित होते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार यदि कोई निपा वायरस से पीड़ित है, ठीक है, तो उसको बुखार आएगा, सिर में दर्द होगा, मांसपेशियों में दर्द होगा, उल्टी आएगी, गले में खराश जैसे लक्षण जो है विकसित होते हैं और इसमें चक्कर आना और एंसेफेलाइटिस भी हो सकता है। पहली बार मलेशिया में सुअर पालने वाले किसानों में निपा वायरस के लक्षण मिले थे और वर्ष 2018 में भी केरल के कोझिकोड और मलप्पुरम जिलों में निपा वायरस का मामला सामने आया था। नंबर 2 पर आ जाइए। सितंबर 2021 को किस राज्य में आत्मनिर्भर योजना, आत्मनिर्भर कृषि योजना और बागवानी योजना नामक दो योजनाएं शुरू की गई हैं? ये उत्तर प्रदेश नहीं है, महाराष्ट्र नहीं है, यह है नॉर्थ ईस्ट का अरुणाचल प्रदेश। तो 3 सितंबर 2021 को अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने कृषि क्षेत्र की दो महत्वाकांक्षी योजनाओं का ईटानगर में शुभारंभ किया। ईटानगर कैपिटल है अरुणाचल की, और इन दो योजनाओं का नाम आत्मनिर्भर कृषि योजना और आत्मनिर्भर बागवानी योजना है। कृषि और बागवानी विभागों को जो है साठ-साठ करोड़ रुपए की राशि इन योजना के लिए आवंटित की गई है।
नंबर टू पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए इनमें से कौन सा करेक्ट है। सितंबर 2021 को चीन की अध्यक्षता में ब्रिक्स डिजिटल स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2021 वर्चुअली रूप से संपन्न हुआ और इस सम्मेलन या बैठक में ब्रिक्स डिजिटल स्वास्थ्य घोषणा को अपनाया गया। देखिए, सितंबर 2021 को चीन नहीं बल्कि भारत की अध्यक्षता में ब्रिक्स डिजिटल स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2021 वर्चुअली आयोजित हुआ है और इस सम्मेलन या बैठक में ब्रिक्स डिजिटल घोषणा को अपनाया गया। दूसरा सही है, पहला गलत है। तो तीन सितंबर 2021 को भारत की अध्यक्षता में ब्रिक्स डिजिटल स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2021 वर्चुअली रूप से संपन्न हुआ, तो गलत है पहला, चीन नहीं है भारत है। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री, परिवार कल्याण राज्य मंत्री डॉक्टर भारती प्रवीण पवार ने इस सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया, जबकि इस सम्मेलन की अध्यक्षता की केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने। और बैठक के दौरान डिजिटल स्वास्थ्य के कार्यान्वयन के दौरान आई चुनौतियों और अवसरों पर चर्चा की गई और इस बैठक में ब्रिक्स डिजिटल स्वास्थ्य घोषणा को अपनाया गया। ब्रिक्स से जुड़ी जितनी भी चीज़ें हुई हैं भारत में हुई हैं अधिकतर, ठीक है, याद रखिएगा। ऊर्जा मंत्री की जो बैठक हुई है वो भी भारत में हुई है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, आगे आएगा सवाल। सितंबर 2020 को कौन पैरा ओलंपिक खेल में दो पदक जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं? ठीक है, दस मीटर और पचास मीटर दोनों में पदक जीता है इन्होंने, और इनका नाम है क्या? ये दीपा मलिक तो नहीं है, वो तो गोला फेंकती हैं। सिमरन शर्मा नहीं है, भाविना पटेल नहीं है, ये हैं अवनी लेखरा। ठीक है, तो तीन सितंबर 2021 को इन्होंने एक मेडल जीता और 30 अगस्त 2021 को भी एक मेडल जीता। ठीक है, तीन सितंबर 2021 को भारतीय निशानेबाज अवनी लेखरा ने टोक्यो पैरालंपिक 2020 में महिलाओं की 50 metre rifle three position S H one स्पर्धा में जीता है कांस्य पदक। ठीक है, और इससे पिछले महीने में इन्होंने जीता है सीधा गोल्ड मेडल, स्वर्ण पदक। तो 30 अगस्त 2021 को 10 metre air rifle standing S H one स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता और इसी के साथ ही वो स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला बन गई पैरा ओलंपिक में। ठीक है, तो एक ही पैरा ओलंपिक में दो पदक जीते इन्होंने। 30 सितंबर 2021 को जीता 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक और 50 मीटर एयर राइफल में जीता इन्होंने कांस्य पदक, यानी तीसरा पदक और ये पहला पदक। इनका नाम याद रखिएगा, अवनी लेखरा, गोल्डन गर्ल के नाम से प्रसिद्ध हैं ये स्वर्ण पदक के बाद।
क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। तीन सितंबर 2021 को कौन Instagram पर डेढ़ सौ मिलियन फॉलोवर्स का आंकड़ा पार करके भारत के पहले व्यक्ति और एशियाई बन गए? बताइए। पहला भारतीय और पहले एशियाई, ठीक है, कोई नहीं है इनकी टक्कर में, ये भी नहीं। इनका नाम है विराट कोहली। तो तीन सितंबर 2021 को भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली Instagram पर डेढ़ सौ मिलियन फॉलोवर आंकड़ा पार करने वाले पहले भारतीय, ठीक है, होने के साथ साथ पहले एशियाई भी हैं, पूरे एशिया में सबसे ज़्यादा। और इस सूची में, समग्र सूची में देखें, मतलब पूरे विश्व स्तर पर देखें तो कोहली जो है वो चौथे स्थान पर है और पहले स्थान पर इस सूची में पुर्तगाली फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो, तीन सौ सैंतीस मिलियन फॉलोवर हैं उनके Instagram पर, टॉप पर हैं वो। और दूसरे स्थान पर हैं अर्जेंटीना के footballer Leon Lionel Messi, 260 million follower हैं और दूसरे स्थान पर है वो। और तीसरा स्थान प्राप्त किया है ब्राज़ील के फुटबॉलर नेमार ने 160 मिलियन फॉलोवर्स के साथ, ठीक है, तीसरे स्थान पर। चौथा विराट कोहली हैं और भारत में टॉप पर और एशिया में टॉप पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, तीन स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। वर्ष 2015 में ब्रिक्स देशों द्वारा न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की गई थी और न्यू डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय चीन के शंघाई में। और हाल ही में यानी 2 सितंबर 2021 को न्यू डेवलपमेंट बैंक ने विस्तार योजना के तहत संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई, उरुग्वे और पाकिस्तान को अपने नए सदस्य देशों के रूप में मंजूरी प्रदान की है। बताइए कौन सा करेक्ट है। देखिए अभी हाल ही में तीन देशों को न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए सदस्य देशों के रूप में मंजूरी प्रदान की गई है। उनमें संयुक्त अरब अमीरात है, इंपॉर्टेंट है प्रश्न याद रखना, उरुग्वे है और बांग्लादेश है, ठीक है। यूएई, उरुग्वे और बांग्लादेश है, पाकिस्तान नहीं है, तो गलत है ये तीसरा वाला स्टेटमेंट। पहला सही है, शंघाई चीन में है न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर और 2015 में बिल्कुल ब्रिक्स देशों ने मिलकर इसकी स्थापना की थी। तो थर्ड को एलिमिनेट कर दीजिए, ये गया, ये गया, चूँकि दूसरा भी करेक्ट है तो पहला भी गया। तो 2 सितंबर 2021 को न्यू डेवलपमेंट बैंक ने विस्तार योजना के तहत संयुक्त अरब अमीरात, यूएई, उरुग्वे और बांग्लादेश को अपने नए सदस्य देशों के रूप में मंजूरी प्रदान की है। 2015 में ब्रिक्स देशों ने मिलकर न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की थी। कौन कौन से ब्रिक्स थे? ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका।
और इस बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? चीन के शंघाई में। और इसका काम है संबंधित देशों एवं अन्य विकासशील देशों में बुनियादी ढांचा और सतत विकास से जुड़ी परियोजनाओं के लिए संसाधन जुटाना। न्यू डेवलपमेंट बैंक के पास 100 बिलियन डॉलर की अधिकृत संपत्ति है, पूंजी है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। दो सितंबर 2021 को सिद्धार्थ शुक्ला का निधन हो गया। कौन थे वो? ये क्रिकेटर नहीं थे, चित्रकार नहीं थे, एथलीट नहीं थे, ये थे अभिनेता। तो दो सितंबर 2021 को प्रसिद्ध अभिनेता सिद्धार्थ शुक्ला का निधन हो गया। चालीस वर्ष के थे ये। और इन्होंने अपने करियर की जो शुरुआत की थी एक मॉडल के तौर पर की थी। इन्होंने देखिए बाबुल का आंगन ना छूटे धारावाहिक के साथ छोटे पर्दे पर कदम रखा और बाद में जाने पहचाने से अजनबी, लव यू ज़िंदगी, बालिका वधू जैसे सीरियलों में काम किया। और इसके अलावा झलक दिखला जा का सीज़न सिक्स जो था उसमें काम किया, फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी के सीज़न सेवन में काम किया, बिग बॉस सीज़न तेरह जीता इन्होंने। और वर्ष 2014 में करण जौहर की फिल्म हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया के साथ बॉलीवुड में अपने करियर की शुरुआत की थी इन्होंने। हाल ही में न्यूज़ में थे, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। एक और इम्पोर्टेंट प्रश्न है, दो स्टेटमेंट के साथ बताना है कौन सा करेक्ट है। वर्ष 2020 से 21 के दौरान देश में नारियल के उत्पादन में शीर्ष राज्य केरल रहा, क्या ये बात सत्य है? भारत में नारियल की उत्पादकता प्रति हेक्टेयर नौ हज़ार छः सौ सतासी टन है, जो विश्व में सर्वाधिक है। 2019 और 20 में तो भारत तीसरे स्थान पर रहा, ठीक है, तीसरे स्थान पर था, पहले पर इंडोनेशिया था, अब तो टॉप पर हो गया फिर ये। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सर्वाधिक है तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, इसलिए सी है इसका आंसर। तो वर्ष 2020-21 के दौरान देश में यानी भारत में नारियल का उत्पादन 21,207 मिलियन टन रहा, जो वैश्विक उत्पादन का चौंतीस प्रतिशत है। ठीक है, पूरे विश्व का अकेला भारत में ही चौंतीस प्रतिशत है। और भारत में नारियल की उत्पादकता प्रति हेक्टेयर में देखें तो नौ हज़ार छः सौ सतासी टन है, जो विश्व में सर्वाधिक है। और देश में नारियल के शीर्ष उत्पादक राज्य हैं केरल टॉप पर, कर्नाटक उसके बाद, और तीसरे स्थान पर है तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। दो सितंबर 2021 को ब्रिक्स देशों के ऊर्जा मंत्रियों की छठवीं बैठक किस देश की अध्यक्षता में संपन्न हुई? तो इसका उत्तर भी वही है जो एक ब्रिक्स वाला जो क्वेश्चन ऊपर था उसका है, ठीक है, भारत, ऑप्शन नंबर ए।
तो 2 सितंबर 2021 को ब्रिक्स देशों के ऊर्जा मंत्रियों की छठवीं बैठक भारत की अध्यक्षता में वर्चुअली रूप से संपन्न हुई। केंद्रीय विद्युत और भारत भारी उद्योग राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने इस बैठक की अध्यक्षता की और इस बैठक में ब्रिक्स देशों के ऊर्जा मंत्रियों और प्रतिनिधियों ने भाग लिया। बैठक के दौरान कृष्णपाल गुर्जर ने ब्रिक्स देशों के ऊर्जा मंत्रियों की उपस्थिति में ब्रिक्स एनर्जी रिपोर्ट 2021, BRICS energy technology report 2021 और ब्रिक्स एनर्जी रिसर्च डायरेक्टिव 2021 लॉन्च की। दसवां प्रश्न है, दो सितंबर 2021 को सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने पत्रकार कल्याण योजना से संबंधित दिशा निर्देशों की समीक्षा करने हेतु किसकी अध्यक्षता में एक दस स्तरीय सॉरी एक दस सदस्यीय समिति गठित की है? रवीश कुमार, अमित सिन्हा, अमिताभ सिन्हा, श्वेता सिंह या फिर अशोक कुमार टंडन, बताइए। दो सितंबर 2021 को सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने पत्रकार कल्याण योजना से संबंधित दिशा निर्देशों की समीक्षा करने हेतु अशोक कुमार टंडन की अध्यक्षता में एक दस सदस्यीय समिति गठित की है। ठीक है, देखिए दो सितंबर 2021 को सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने पत्रकार कल्याण योजना से संबंधित दिशा निर्देशों की समीक्षा करने के लिए दस सदस्यीय समिति गठित की है। प्रसिद्ध पत्रकार और प्रसार भारती के सदस्य अशोक कुमार टंडन इस समिति के अध्यक्ष हैं और यह समिति दो माह में अपनी रिपोर्ट देगी। तो दस प्रश्न ऐड किए गए थे इस टेस्ट में, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है इनकी एक्सप्लेनेशन, उसको भी याद रखिए। धन्यवाद।